बड़े सर कह रहे हैं कि मंच का नुकसान नहीं हो जाए। हमारा ऐसा मानना है कि सर आपने इतनी बड़ी फौज जब तैयार की है तो मंच के नुकसान के लिए भी तैयार रहिएगा। ये आपके नौनियाल हैं जो राजस्थान के कोने कोने से आपके स्नेह, लाड, प्यार और दुलार को याद करने के लिए शेखावाटी के इस मंच पर इकट्ठे हुए हैं।
SIKAR संदेश और CLC लेकर आ रहे हैं सूरमा the legends of Shekhawati. और इस कड़ी में जो आज का नाम है वो शिक्षा जगत के एक ऐसे पुरोधा का नाम है जो किसान परिवार से निकला और आज से वर्षों पूर्व Losal जैसी छोटी जगह में बड़ा शिक्षण संस्थान बनाने का सपना देखा। कौन जानता था कि शिक्षण संस्थान बनाने का यह सपना शिक्षा नगरी के रूप में बदल जाएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं श्री B.L. Ranwa की, जिन्होंने ऐसे ऐसे शिष्य गढ़े, ऐसे ऐसे व्यक्तित्व गढ़े कि उनकी आभास पूरे हिंदुस्तान में है। चाहे शिक्षा जगत हो, चाहे व्यावसायिक जगत हो, चाहे अन्य क्षेत्र हो, लेकिन उसके पीछे की उनकी कड़ी मेहनत और लगन को कौन जानता है। कितनी रातें बिना सोए बिताई होंगी। आज हम उन्हीं की जुबानी, उन्हीं की कहानी सुनेंगे। लेकिन हमें गर्व है कि Losal जैसी छोटे जगह से उन्होंने SIKAR को न सिर्फ अपितु शेखावाटी को शिक्षा का हब बनाने में, शैक्षिक परिकल्पना को साकार करने में जो समर्पण किया है, SIKAR संदेश और CLC उस समर्पण का नमन करता है, वंदन करता है और गौरव अनुभव करता है कि शिक्षा के ऐसे पुरोधा हमारी माटी से निकले। हमारा उनको सादर नमन, वंदन, अभिनंदन।
ये काया में मदन माटी राई नहीं मैं मदन माटी रा फूटा जाता नहीं कर रण को।
मैं मूलतः बिल्कुल किसान परिवार से बिलोंग करता हूँ। दादाजी दादी जी पूर्ण रूप से किसान परिवार को बिलोंग करते थे। पापा थोड़े से बिजनेस में, व्यापार में उनका ख्याल था और वो उस ज़माने में किसानों के बच्चे बिजनेस में कम ध्यान होते थे। पापा इसमें दो कदम आगे चल के बड़े विजन के साथ आगे बढ़े। Losal में उन्होंने 20 साल तक कपड़े के एक अच्छे व्यापार को स्थापित किया और मुझे बताते हुए खुशी है कि आज SIKAR में 9 दुकानें हैं और उसमें अपने कज़न वगैरह सारे वहाँ सेट हैं। वो पापा का आशीर्वाद रहा। जहाँ तक मेरी पढ़ाई का सवाल रहा, मैं गांव की स्कूल से, गवर्नमेंट स्कूल से मेरी पढ़ाई शुरू हुई। लेकिन पापा का विज़न शुरू से ही बच्चों के प्रति पॉजिटिव एजुकेशन के प्रति रहा। किसान परिवार से होते हुए भी उन्होंने कोशिश की कि मेरे बेटे आगे बढ़ें, बेटियां आगे बढ़ें। और आपको जानकर खुशी होगी कि उस ज़माने में मैंने सैनिक स्कूल कंपटीशन दिया नवोदय उस ज़माने में जैसे आज नवोदय की तर्ज है वैसे सैनिक स्कूल का तर्ज होता था। एक क्रेज होता था चित्तौड़ियंस का, चित्तौड़ का। चित्तौड़ हमारा सैनिक स्कूल था। पापा का एक सपना था। प्राइमरी एजुकेशन के बाद मुझे एक छोटे से बच्चे को जो रेतीले धोरों से गुजरते हुए चार किलोमीटर यहाँ पैदल आना पड़ता था, पाँचवीं में मेरा यहाँ एडमिशन बालिका स्कूल कोएड होती थी उसमें डाला गया, डिसिप्लिन को ध्यान में रखते हुए। उसके बाद में छठवीं से मैं कोठियारी, जो हमारे राजस्थान का जाना माना स्कूल था, पापा का विजन था कि घर से दूर बच्चे की छात्रावासी अध्ययन होना चाहिए, और सिक्स से नाइन तक, एट तक मेरी एजुकेशन वहाँ रही। फिर साइंस मेरा विजन था, इसलिए साइंस कोठियारी में नहीं था, इस वजह से मुझे SIKAR एस के स्कूल आना पड़ा। SIKAR के अध्ययन के बाद SIKAR एस के कॉलेज से बीएससी ग्रेजुएशन किया। बीएड आपके बगड़, उस ज़माने का सम्मानित बीएड कॉलेज होता था, और ये मेरा खुद का एजुकेशन कैरियर रहा। और उसके बाद में उस दौरान भी पापा का एक बहुत बड़ा ये विजन था कि बेटे को डॉक्टर बनाना है, या तो चित्तौड़ भेजना है या डॉक्टर बनाना है। संयोग से उन्नीस सौ छियासी में डॉक्टर बनना और शादी एक ही साल में एक साथ का संयोग रहा, तो शादी वाला सक्सेस रहा, डॉक्टर वाला अनसक्सेस रहा। हाँ, लेकिन ये विज़न एक सदा से रहा साइंस स्टूडेंट होने के नाते कि कुछ अच्छा करें समाज में, और उसी के नाते फिर जब डॉक्टर नहीं बन पाए तो पापा ने कहा कि आपका मेडिकल फील्ड होना चाहिए, तो आपको जान के जान के थोड़ा सा सुखद आश्चर्य होगा कि मैं कंपाउंडर बना सबसे पहले, और पाँच दिन कंपाउंडर रहने के बाद एजुकेशन मेरा खुद का निजी एक शौक़ था कि अध्ययन और अध्यापन, इसमें शुरू से ही रुचि थी, तो ग्रेजुएशन उसको छोड़ के ग्रेजुएशन किया, बीएससी किया, बीएड किया, और 88 में बीएड करने के बाद एक साल मैंने आपके SIKAR में पिपराड़ी रोड पे इंडियन पब्लिक स्कूल हुआ करता था, भोपाल जी भास्कर कभी चलाते थे उसको, जो आज आपके पत्रिका में दिनेश जी सुंडा हैं, इनके जीजा जी होते थे। अच्छा स्कूल चलता था उस ज़माने में। उसमें अपना एक साल का वो कार्यकाल रखा जिसमें जो मेरा मूल मोटिव था कि बच्चों के बीच एक स्थापित करना शिक्षक को, और मैंने बहुत संतुष्टि महसूस की कि मिडिल स्कूल में मैं एक पॉपुलर टीचर बना एक ही साल में, और वही कदम आगे बढ़ते गए पापा के आशीर्वाद से। आज उस समय नवासी में मेरा परिवार स्थापित हो चुका था। पापा ने व्यापार को Losal से SIKAR की तरफ बढ़ा दिया था। आ, स्कूल मेरे एक साल का जो कार्यकाल मैंने शिक्षक के रूप में प्राइवेट शिक्षण संस्थान में किया, उससे मेरे दिल में और जुनून में ये बात आ गई कि मुझे अध्यापन कार्य करवाना है।
और Losal आने का कारण ये था कि मन में एक पीड़ा थी कि अगर Losal में भी अच्छा स्कूल होता तो हमारी एजुकेशन भी Losal हो सकती थी, लेकिन Losal क्षेत्र में कोई अच्छा एजुकेशन का सेंटर नहीं था। और मन में एक ये रही कि मेरा गांव यहाँ है, मेरे पापा का नाम यहाँ है, तो क्यों ना अपन Losal में ही एक इंस्टीट्यूट खोलें। और आपको जानकर अच्छा लगेगा कि जिस समय स्कूल खोला तो पापा का आशीर्वाद साथ था, लेकिन उनका कतई ये विचार नहीं था कि मैं एक प्राइवेट स्कूल खोलूं। उनकी इच्छा डॉक्टर बनना, चिकित्सक बनना, टीचर बनना, डिफेंस में जाना, ये उनकी इच्छाएं हुआ करती थी। उन्होंने निश्चित रूप से ये कहा कि आपको इस फील्ड में जाना है तो आप जाइए, लेकिन Losal में जा कर के मेरा नाम खराब मत कर देना। उनका उन्हीं आत्मबल, उन्हीं आशीर्वचनों से मेरा आत्मबल बढ़ा। और उस ज़माने में जिसमें कोई प्राइवेट स्कूल का नाम जानता नहीं था, प्राइवेट स्कूल को लोग ये सोचते थे कि ये वो लोग हैं जो बेरोज़गार हैं, जिनके पास मान्यताएं नहीं हैं, इनके स्कूल का टीसी कहीं नहीं चलेगा। उन झंझावतों के बीच में एक अलग हट कर के लोगों के बीच स्थापित हुए। पहले साल में सिर्फ आठ विद्यार्थी हॉस्टल में और उनचालीस विद्यार्थी स्कूल में। पांच लोगों की हमारी टीम थी और वो पांच के बीच में चार हमारे जो साथी स्तंभ के रूप में, पांचवा मैं था। और उसी ज़माने में हमारे जो स्टूडेंट रहे उनके ज़ुबान पे जो सेनापति का नाम बड़े सर का उस ज़माने में आया, वो एक अभियान चला। और उसके बाद प्राइमरी से मिडिल, मिडिल से सेकेंडरी। शुरुआती दौर में बहुत संकट थे। किराए के भवन में स्कूल को चलाना, किराया जितना ही पैसा इकट्ठा होना, और घर से हमारा जो मेरा गांव है यहाँ से चार किलोमीटर दूर, वहाँ दादी जी रहते थे। दादी जी के द्वारा टिफ़िन में खाना आना और आराम से उसी खाने को लेकर के पूरे दिन सुबह और शाम, जो सुबह आ जाता था दोनों समय उसी खाने को अपने जीवन के लिए तैयार रखना, शुरुआती दौर में टीम के साथ समर्पित भाव से काम करना। और एक बात शुरू से ही रही कि गांव के बच्चों में प्राइवेट एजुकेशन हो या गवर्नमेंट एजुकेशन हो, शिक्षा के प्रति सम्मान आए, आगे बढ़ने की प्रेरणा आए और शेखावाटी स्कूल का नाम पूरे राजस्थान में हो, ऐसा विजन लेकर के चले। अट्ठानवे में जब बोर्ड का पहला रिजल्ट आया, आपको जानकर खुशी होगी कि पूरे SIKAR ज़िले का प्रथम बेहतरीन रिजल्ट शेखावाटी Losal के नाम गया। और वो एक कारवां बना, लोग जुड़ते गए। और अट्ठानवे के बाद एक परिवर्तन हुआ Losal के एजुकेशन में। अन्य शिक्षण संस्थाएं भी साथ मिलकर के काम करना शुरू किया और Losal आज एजुकेशन हब के रूप में जाना जाता है, Losal शिक्षा नगरी के रूप में जानी जाती है।
देखिए, जो शुरू के 10 साल का तीन चरणों में स्कूलों के तीन दौर मेरे स्कूल चलाने के बाद आए हैं। पहला दौर मैं मानूंगा कि 89 से 2000 तक का रहा है, दूसरा दौर 2002 से 2000 से 2010 का रहा है, और तीसरा दौर अभी चल रहा है 2010 के बाद का। ये जो पहला दौर था, इसमें पेरेंट्स का, समाज का एक सोच हुआ करता था कि बच्चे को उस स्कूल में डाला जाए जहां अनुशासन अच्छा हो, फीस कम हो। दूसरा दौर आया, उसमें ये हो कि सुविधाएं भी हो और पढ़ाई भी हो। और अभी जो दौर चल रहा है वो सिर्फ सुविधाओं का चल रहा है। तीन चरणों में मैंने विभक्त किया है मेरे कार्यकाल को। पहला जो दौर था सबसे संघर्षशील दौर था। उन्नीस सौ पचानवे में किराए का भवन मेरे पास जो था, किन्हीं परिस्थितियों वश उसको खाली करना पड़ा। स्टूडेंट्स उस ज़माने के थे, बहुत समर्पित भाव से पढ़ने वाले थे। वो वक्त ऐसा था कि क्या किया जाए, पास में इतनी पूंजी नहीं थी कि अपन ज़मीन लेकर के, बहुत बड़ी ज़मीन लेकर के उस पर इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करें। वो दौर मेरा संकटकालीन दौर था, पचानवे छियानवे। नाइन्टी फाइव में बुद्धिजीवी वर्ग जो था उनको बिठा करके, कुछ जो मिलने वाले कुछ पैसे वाले थे उनको बिठा करके, और चार प्लॉट अपन जहाँ बैठे हैं लगभग एक बीघा ज़मीन अपन ने ली और उसमें सारा टिन शेडों का स्कूल बनाया। उस टिन शेडों का स्कूल वो मेरा सबसे प्रभावी वक्त था, आगे बढ़ने वाला वक्त था, संघर्ष का वक्त भी था। उस टिन शेडों को बनाने के लिए जो पैसा लिया वो पैसा ब्याज पे लिया गया और उसकी ब्याज की अदायगी एक दो तीन तारीख को होती थी। मेरे मित्र हैं यादव जी, जो उन्नीस सौ नवासी से लेकर आज तक हॉस्टल संभालते हैं, सारे स्टूडेंट्स, सारा समाज उनको जानता है। आज भी स्कूल के मजबूत स्तंभ हैं छात्रावास प्रभारी के रूप में। हमारे दो काम होकर हुआ करते थे कि बच्चों को मॉनिटरिंग करना, स्टाफ को वक्त पे पेमेंट करना और एक से तीन तारीख तक चार लाख का ब्याज देना। मेरे लिए सबसे जो मुश्किल दौर था वो छियानवे सत्तानवे अट्ठानवे में उन चार लाख का ब्याज अदा करना था। तो मैं कोशिश करता था कि एक से तीन तारीख तक मेरे पास ब्याज हो, या मेरे स्टाफ साथियों की जेब से निकलवाना हो, या यादव जी की जेब से निकलवाना हो, या आप जैसे कोई सज्जन मिलने वाले हैं तो उनकी जेब से किसी बहाने से, उनको ये पता नहीं लगना चाहिए कि रणवा जी के पास पैसा नहीं है। किसी भी रूट से पैसा लेकर के उस ब्याज को अदा करना। और एक मजबूत मुद्दा ये था कि उस समय नवोदय स्कूलों का क्रेज बहुत मजबूत था। नवोदय के बालक शेखावाटी के बहुत पाटन और कुचामन पढ़े हैं और उसी के साथ बोर्ड भी उसी समय आया। दो हज़ार आपके उससे पहले 96 में एट्थ का बोर्ड आना, आपको जानकर और आप जानते हो कि मिस्टर ओंकार मोहन जो CLC में है वो उस ज़माने का हमारी तहसील टॉपर था एट्थ बोर्ड का, और पूरे ज़िले में उसका चौथा स्थान था। तो एक छोटा सा गांव का स्कूल इस रूप से हाईलाइट होना। फिर अट्ठानवे में पहला हमारा बोर्ड रिजल्ट आया। जितने भी SIKAR की संस्थाएं, पुरानी संस्थाएं, चाहे भारतीय हों चाहे टैगोर हों, जो अच्छी संस्थाएं हमारे साथ थी, और वो बोर्ड अट्ठानवे का रिजल्ट आपके शेखावाटी का पूरे ज़िले का प्रथम रिजल्ट था, बेहतरीन रिजल्ट था। 40 में से 32 विद्यार्थी प्रथम श्रेणी और 8 सेकंड द्वितीय श्रेणी, कोई तृतीय नहीं, कोई फेल नहीं, कोई सप्लीमेंट्री, ये अचीवमेंट था। तो ये मेरा एक यू टर्न था कि उस समय टिन शेडो में पढ़ाना, जबकि यहाँ के एक दो हमारे जो अन्य साथी जिनकी स्कूल थी वो आरसीसी की छत पे थी, तो उनसे मुकाबला करना, रिजल्ट का करना और व्यवहारिकता का परिचय देना, ये मेरा एक संस्मरण है जो मुश्किल मुश्किलात को बयां करता है। देखिए 98 के बाद इस स्कूल ने ग्रोथ किया, उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप हुए, संसाधनों की पूर्ति भी अच्छी हुई, और सबसे बड़ी बात यह है कि बोर्ड रिजल्ट जब खूब निकले तो बोर्ड रिजल्ट से स्कूल की धूम पूरे राजस्थान में हुई। जब तक बोर्ड के रिजल्ट नहीं थे तब तक स्कूल एक SIKAR तक सीमित था। हमारे हरिराम जी रणवा एक बार यहाँ मंच पे बोल गए बड़े प्यार से कि भाई साहब आपने तो नाम शेखावाटी रखा, अगर भारतीय रख देते तो इसका नाम और जल्दी फास्ट होता। तो मैं ऐसे में उनको कह रहा था, मैंने कहा आने वाले वक्त में यही काम कर रहे हैं, शेखावाटी कोई भारतीय बनाएंगे। तो यह दौर चला और एक मुकाबला हुआ स्वस्थ कंपटीशन का। SIKAR की सारी शिक्षण संस्थाएं इस बात के लिए धन्यवाद की पात्र हैं कि सबने मिलकर के एक SIKAR को स्वच्छ मुकाबला दिया। SIKAR शहर और गांव के भी अच्छे स्कूल इसमें सामने आए, चाहे नीमका थाना हो, लक्ष्मणगढ़ हो, आपका Losal हो, अच्छे कस्बे जुड़े। और उसी दौरान बोर्ड के रिजल्ट अनवरत रूप से आगे बढ़े। जैसे 98 में 10वीं का रिजल्ट आया, फिर अपना स्कूल सीनियर में क्रमोन्नत हुआ, तो 2003 का बैच हमारा पहला बैच साइंस का रहा। और उसी तरीके से जैसे 98 में वैसे ही 2003 में एक सौ उनचालीस बच्चे साइंस के बैठे, 115 प्रथम श्रेणी आए और बाकी सारे द्वितीय श्रेणी आए। तो इस तरीके से पूरे राजस्थान में मेरे स्कूल का जो फैलने का, शेखावाटी का जो ग्रोथ होने का बड़ा कारण रहा है वो माउथ मीडिया रहा है। मैं बहुत ही लिमिटेड लेवल पे मैंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया का इस्तेमाल किया। निश्चित रूप से इस युग में प्रचार प्रसार के लिए social media, print media, electronic media की आवश्यकता है, लेकिन उस समय इतने संसाधन नहीं थे। इसलिए जो शेखावाटी परिवार आगे आया उसका मूल कारण है माउथ मीडिया। जो स्टूडेंट आए, मेरा एक मन में ध्येय रहा विशेष तौर से दिनेश जी, कि बच्चा जब आपके पास आता है तो उसको पेरेंटल माहौल और एक अच्छे शिक्षक की भूमिका में शिक्षा मिलनी चाहिए।
और जिस संस्था का बच्चा बाहर जाके जयकारा करता है उस संस्था को बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, उस पर भगवान का भी आशीर्वाद होता है। ये मेरा व्यक्तिगत रूप से मानना है। एक शिक्षा और चिकित्सा दो ऐसे व्यवसाय हैं कि इनमें सेवा पहले और व्यापार बाद में होना चाहिए। और अगर इस बात का, इस कोटेशन का दिल से, आत्मा से ख्याल रखा जाए तो संस्था प्रोग्रेस करती। तो 2003 में हमारा प्रथम रिजल्ट आया बारहवीं का। उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट होना, फिर मैंने कोशिश किया कि जैसे छात्रावासी व्यवस्था है उसमें आज भी आपको जानकर आश्चर्य होगा कि मेरे यहाँ खाना चूल्हे पे बनता है, लकड़ी पे बनता है। मैंने मशीनों का उपयोग नहीं किया और कोशिश है कि मैं नहीं करूँगा। तो उससे क्या होता है कि बच्चे को एक घरेलू खाना, ऑर्गेनिक जिस माहौल में खाना चाहिए, वो वो भी एक संस्था की एक साख होती है। रिजल्ट साख होते हैं, नवाचार होते गए संस्थाओं में के, Losal जैसे कस्बे में इंफ्रास्ट्रक्चर को भी मजबूत किया गया और एक धीरे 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 पूरे राजस्थान का आज कोई ज़िला ऐसा नहीं है जिसका बच्चा शेखावाटी में नहीं हो। और मुझे कहते हुए बहुत खुशी है कि आपका आईएएस आशीष नेहरा जो गुजरात कैडर में है, आपका मुकेश भामू जो आईपीएस कैडर में आपके उड़ीसा है, तो ऐसे स्टूडेंट, इसके अलावा doctor, sale tax officer, income tax officer, Bhabha automate जो रिसर्च सेंटर है उसके अंदर खान मोहम्मद खान जो एकदम साधारण गुदड़ी का लाल अपने नागौर ज़िले का रहने वाला है, उसका किस्सा मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसने 2001 में टेंथ बढ़िया गवर्नमेंट स्कूल से 90 परसेंट से उत्तीर्ण करके गरीब परिवार का बच्चा आप जैसे किसी सज्जन के साथ स्कूल आए और उन्होंने ये कहा कि इसके फादर हैं वो मानसिक रूप से विक्षिप्त हैं और मदर मजदूर मजदूरी करके इसको पढ़ा रहे हैं, रणवा जी आपको पढ़ाना है। इससे खान मोहम्मद खान का उदाहरण अभी हमारा जब अपना फंक्शन हुआ एनुअल, तो हज़ारों की संख्या में लोगों के लिए प्रेरणादायी बना, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। खान मोहम्मद खान जब इस समय यहाँ आए तो मैंने कहा बिल्कुल अच्छी बात है और ये बालक दो साल मेरे यहाँ छात्रावासीय जीवन में रहेगा, इसका कोई चार्ज नहीं रहेगा। 2001 से 2003 में जब उसने है तो फिर वो 90 क्रॉस किया उसने और आज भाभा रिसर्च इंस्टीट्यूट में वो बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, वैज्ञानिक है। उस बालक का संस्मरण अभी उसके खुद के शब्दों से जब सामने आया, कलेक्टर अपने ठकराल साहब उस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि थे, पांचों जो गेस्ट थे वो मेरे स्टूडेंट थे, उस कार्यक्रम की ये पहचान थी। इसमें एसडीएम अशोक रणवा जो अभी रूपनगढ़ एसडीएम है, पहले हनुमानगढ़ एसडीएम थे, आपके यहाँ भी तहसीलदार रहे हुए हैं, और उसके साथ में इनकम टैक्स के कमिश्नर, आपके sale tax commissioner mister Imran Khan, ये सारे लोग वहाँ मंच पे थे। तो खान मोहम्मद ने एक बहुत ज़ोरदार किस्सा बताया और वो किस्सा मुझे प्रेरित कर गया।
उसने सारे बच्चों को कहा कि आप शायद सर को नहीं पता होगा, हालांकि मुझे उस बात की जानकारी थी। मैं जब यहाँ आया तो मेरे पास खाने के पैसे, रहने के पैसे, कपड़ों के पैसे नहीं थे। वो तो सर ने उपलब्ध कराए कराए। एक दिन जब मैं पढ़ रहा था तो मेरा चश्मा गिर गया और चश्मा टूट गया। तो मैं सर के पास आया चश्मा टूटे हुए को लेके, तो सर ने बिना मेरी ओर देखे और बुलाया किसी कैंडिडेट को, कहा इसको नया चश्मा बना दो। मेरे लिए वो चश्मा मेरी आंखों की नई रोशनी थी। तो ऐसे अनगिनत उदाहरण हैं शेखावाटी परिवार के। आ, मैं समझता हूँ 500 के आसपास गवर्नमेंट डॉक्टर हैं, इंजीनियर्स की भार है, लगभग चार आपके I S I P S हैं, आर एस बीस बाईस हैं। तो इस तरीके से एक बहुत बड़ा कारवां है। और अभी हमने 2015 में एलुमनाई रखा, उसमें हज़ारों विद्यार्थी, पूर्व विद्यार्थी है जो अलग-अलग पोस्ट पे समाज में, देश में अपना नाम कर रहे हैं, चाहे वो डिफेंस में हो, चाहे चिकित्सा में हो, चाहे शिक्षा में हो, चाहे आपके रिसर्च में हो। तो शेखावाटी का एक बहुत बड़ा कारवां है। देखिए, इतने सोपानों के बाद आज जो शेखावाटी परिवार है उसमें शेखावाटी हिंदी मीडियम इंस्टीट्यूट के साथ साथ शेखावाटी इंटरनेशनल एकेडमी सीबीएसई का इंस्टीट्यूट है, शेखावाटी कॉलेज फॉर एजुकेशन आपका डिग्री कॉलेज है, शेखावाटी बीएड महाविद्यालय, बीएसटीसी महाविद्यालय और एक नया पौधा शेखावाटी किड जोन के नाम से राजस्थान बोर्ड का इंग्लिश मीडियम स्कूल आ रहा है। कुल सात हज़ार विद्यार्थी स्कूल एजुकेशन में हैं, साढ़े तेरह सौ विद्यार्थी छात्रावासी अध्ययन कर रहे हैं। तो शेखावाटी परिवार पूरे राजस्थान में हर फील्ड में अपने कदम बढ़ा चुका है। रहा सवाल ये कि SIKAR की एजुकेशन का अपन जितना धन्यवाद ज्ञापित करें, और मैं तो दिनेश जी SIKAR जिला एसोसिएशन प्राइवेट स्कूल का अध्यक्ष होने के नाते ये कहना चाहूँगा कि जो कुछ भी आज Losal बना है इसमें SIKAR की सारी शिक्षण संस्थाओं का योगदान है। चाहे उसके अंदर आप स्कूल एजुकेशन ले लीजिए, चाहे उसमें कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ले लीजिए। जहाँ तक स्कूल एजुकेशन का सवाल है, पुराने इंस्टीट्यूट में चाहे हमारे भाई हरिराम जी रणवा भारतीय ग्रुप हो, चाहे विद्या भारती बलवंत सिंह जी चिराना हो, टैगोर स्कूल जगन सिंह जी चार हो और अन्य सारी संस्थाएं। इसके अलावा नए इंस्टीट्यूट्स में चाहे जोगेंद्र जी सुंडा का प्रिंस स्कूल हो, चाहे आपका जो इम्पल्स और ये हुड्डा परिवार का आपका आदर्श स्कूल हो, चाहे भाई शंकर जी बगड़िया का नवजीवन स्कूल हो। कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में भी आज जो कोटा और SIKAR में बहुत बड़ा फ़र्क है, स्कूल एजुकेशन और कोचिंग इंस्टीट्यूट दोनों में। कोटा और SIKAR में ये है कि SIKAR का वातावरण बहुत स्वस्थ है, स्वच्छ है और यहाँ एजुकेशन के साथ संस्कार है।
और हर संस्था संचालक का ये है कि अपने संस्कार जीवित रहें, अपनी कल्चर जीवित रहे, उसके बाद अपने को अपन पढ़ाई की तरफ बढ़ें। और यही बड़ा कारण है कि आज SIKAR हब बन रहा है। उसका कारण यह है कि कोटा से अच्छा वातावरण पेरेंट्स को SIKAR की धरती पे कोचिंग्स के माध्यम से, स्कूलों के माध्यम से मिल रहा है। कोचिंग की बात करें, जो शेखावाटी परिवार को जैसे स्कूलों का सहयोग रहा, कोचिंग में हमारे आदरणीय बॉस श्रवण जी का एक बहुत बड़ा रोल रहा है। उनके साथ में अन्य जो कोचिंग इंस्टीट्यूट आए वो धन्यवाद के पात्र हैं। और मैं तो ये कहना चाहूँगा कि चाहे संस्था छोटी हो या बड़ी हो, चाहे स्कूल एजुकेशन हो या कोचिंग हो, हर संस्था निदेशक इस काम को बहुत दिल से करे, सच्चाई से करे, ईमानदारी से करे और पहले सेवा और फिर व्यापार का इसमें एक तरीके का नारा रखे, एक कोटेशन रखे, एक संकल्प रखे। और रहा सवाल आज के कार्यक्रम का, पूरे SIKAR की शिक्षण संस्थाओं को, कोचिंग के साथियों को धन्यवाद देता हुआ कि आप सबकी मेहनत से पूरा SIKAR शिक्षा नगरी, आभा नगरी के नाम से राजस्थान में आगे बढ़ता जा रहा है और और आगे बढ़ेगा। यही जिला अध्यक्ष होने के नाते मेरी शुभकामनाएं हैं। इस कार्यक्रम को शेखावाटी परिवार के जो भी प्रशंसक, शुभचिंतक, हमारे बच्चे जो देख रहे हैं, उनको देखकर बहुत खुशी होगी कि आपका स्कूल कहाँ से चला था और आज कहाँ पहुँचा है। उन सबको मेरी ओर से यही मैसेज है कि जो आपने अपने स्कूल में अनुशासन, जो शेखावाटियन बनकर के समाज को देना चाह रहे हैं, वो पूरी गरिमा और मर्यादा के साथ आप दें और समाज में अपने स्कूल का, अपने परिजनों का, अपने ज़िले का, शेखावाटी पूरे एरिए का, SIKAR चूरू झुंझुनू का नाम आगे बढ़ाएं। धन्यवाद।
ये काया में मतान माटी ये नहीं मैं मतान माटी।